दोस्तों इस वड़ो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अपने कम्प्यूटर या PC से अपने Facebook अकाउंट को permanently कैसे डिलीट करें अगर आप PC में अपना Facebook अकाउंट यूज करते हैं और आप इसी से अपने Facebook अकाउंट को डिलीट करना चाहते हैं permanently तो कैसे आप डिलीट करेंगे चले मैं आपको बता देता हूँ बहुत ही easy process है इसके लिए सबसे पहले आपको अपने laptop में आ जाना है फिर आपको अपना कोई से भी एक browser open कर लेना है मैंने Chrome browser open कर लिया है अब यहां पर आपको search करना है Facebook login आप Facebook search कर लिजे या फिर Facebook login सर्च कर करना है तो यहां पर email ID और फिर password डाल दीजे तो चले मैं डाल देता हूँ आप यहां login पर क्लिक कर दीजे तो देखिए मेरा Facebook Facebook account यहां पर login हो चुका है तो अब यहीं से मैं इस account को delete करना चाहता हूँ तो इसके लिए क्या करना है यहां देखिए किनारे में आपको profile icon दिख रहा होगा आपके account का इस पर क्लिक कीजे इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको option मिलेगा settings and privacy आपको यहां उपर नीचे आपको मिलेगा account center आपको यहां ऊपर नीचे कहीं पर भी click कर देना है जैसे आप इस पर click करेंगे तो आपके facebook account का account center open हो जायगा आप यहां पर देखिए आपको एक option मिलेगा personal details आपको इस पर click कर देना यह देखिए personal details का option इस पर click कर दीजे अब facebook account delete करना काफी जएदा easy हो पर क्लिक करने के बाद यहां पर आपको ऑप्शन मिल जागा account ownership and control यहां देखे नीचे ऑप्शन account ownership and control इस पर क्लिक कर दिजे इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस प्रकार का page आजाएगा यहां पर देखे लिखा हुआ है deactivation और deletion आपको इस पर क्लिक कर देना है जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका Facebook अकाउंट यहाँ पर आ जाएगा इसको select कीजिए Facebook अकाउंट को select करने के बाद अब देखे यहाँ पर आपको option मिल जागा deactivate account और दूसरा option है delete account तो हमें delete करना है तो यहाँ delete पर क्लिक कर देते हैं delete पर आप क्लिक कर दीजेगा उसके बाद आपको यहाँ continue पर क्लिक कर देना है जैसे आप continue पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर यह reason पुछेगा कि आप क्यों अपने account को delete करना चाते हैं तो यहाँ पर आपको इसे भी एक scroll करके नीचे आना है फिर से आपको continue पर क्लिक कर देना है अब यहाँ पर आपको अपने इस facebook account का password डालना है तो password डालने के बाद आपको फिर से continue पर क्लिक कर देना है अब जैसे आप password डाल कर continue करेंगे तो अब आपके सामने इस प्रकार से पेज आ जाएगा अब यहाँ पर यह last बार पूछ रहा है confirm permanent account deletion अगर आप यहाँ पर delete पर click कर देंगे तो आपका account delete में चला जाएगा और वो 30 दिनों तक delete में पड़ा रहेगा यह देखे लिखा हुआ है after 30 days यानि कि 30 दिनों के बाद यह permanently delete होगा 30 दिन के अंदर अगर आपको मन करें तो आप अपने account को दुबारे से recover कर सकते हैं ID password डाल कर तो हमें delete करना है तो चलिए यहाँ पर मैं delete account पर click कर देता हूँ अब जैसे आप delete account पर click कर देंगे तो आपका Facebook account पूरी तरीके से logout हो जाएगा यहाँ पर देखे हम account से बाहर आ गया है और हमारा account delete में चला जाएगा अब वो delete में चला गया है अगर आपको उसको recover नहीं करना है तो 30 दिनों तक आप उसको बिल्कुल भी कहीं पर login मत कीजेगा वरना वो delete नहीं होगा वो दुबारा से activate हो जाएगा तो 30 दिनों के लिए अब आप उस account को एकदम से छोड़ दीजे वो अपने आप 30 दिनों के बाद permanently delete हो जाएगा फिर उसके बाद उसका जो ID और password है वो किसी काम का नहीं रह जाएगा आप उसको चाहें रखें या फिर उसको हटा दीजेगा तो इस प्रकार से आप अपनी PC या laptop से अपनी Facebook अकाउंट को permanently delete कर सकते हैं अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियोफ लगा तो वीडियो को लाइक कीजेगा और अगर आपका कोई भी question है तो comment box में जरूर से पूछ लीजेगा